तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं कि मुझे ये एक ईमेल आया हुआ है गूगल एडसेंस से कि गूगल एडसेंस से पेमेंट के लिए कि आपका पेमेंट होल्ड पे रखा गया हुआ है। इसके लिए एक मुझे ईमेल दिया गया हुआ, आपको स्क्रीन में दिख रहा है, ये है उन्नीस जून और आज है बीस जून। तो आइए देखते हैं कि इसमें क्या दिया हुआ है, किन कारणों से होल्ड पे रखा गया है और क्या इनकी रिक्वायरमेंट है। जी हाँ, ये देखिए यहाँ पे दिया हुआ गूगल एडसेंस की तरह update your information to get paid. तो आपको कि अपने एडसेंस अकाउंट में साइन इन करना है और आपको अपना पेमेंट के लिए आइए देखते हैं क्या एडसेंस में अपडेट करना है। तो दोस्तों आपको बता दें कि पेमेंट हर महीने की इक्कीस तारीख को गूगल एडसेंस के द्वारा रिलीज़ की जाती है। ये देखिए मेरा एक सौ छह डॉलर बना हुआ है। इसके लिए इन्होंने ये ऊपर लिखा हुआ है payment are currently on hold, है ना। ये एक एक्शन का ये यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप यहाँ से भी डायरेक्ट जा सकते हैं और यहाँ सेटिंग से भी आप जा सकते हैं पेमेंट के लिए ऑप्शन में। ये यहाँ पे लिखा हुआ है पेमेंट, ये इधर दिया हुआ है। अब अपन आ गए हैं पेमेंट के ऑप्शन में। जी हाँ, ये देखिए ये आपका अमाउंट जो मिनिमम सौ डॉलर पे गूगल पेमेंट करता है, तो उसके हिसाब से इन्होंने एक सौ छः डॉलर की अर्निंग हुई है। तो इसमें आपको इन्होंने मंगाया हुआ कि आप पेमेंट ऑप्शन में आप अपने चंद जो है बैंक डिटेल आपको इसमें यहाँ पे फिलअप करना है टोटल, जो कि मैंने नहीं किया हुआ था। तो एक यहाँ से भी आप ऐड Payment Method ये लिखा हुआ यहाँ से भी जा सकते हैं। और दूसरा हम गूगल एडसेंस के होम पेज पे भी दिखाते हैं। ये जो एक्शन दिख गया, हम होम पेज से भी जाते हैं तो भी हम देखिए यहीं पहुँचेंगे, है ना। ये अब हम आ गए होम पेज पे गूगल एडसेंस के। अब यहाँ से हम ये एक्शन लिखा हुआ है, एक्शन पे जाते हैं तो देखा आपने कि वही पेज पे ये हमें ले जा रहा है। अब ये हमारे सामने क्या कह रहा है, इन तीनों इनबॉक्स में दिया हुआ है कि यहाँ पे तो दिखा रहा है कि हर महीने आपको कितने कितने वो दिया हुआ है, ट्रांजेक्शन कितना हुआ है। अब हमें जाना है पेमेंट मेथड पे, ऐड Payment Method पे।
जी हाँ, मुझे अपने यहाँ पे बैंक डिटेल ऐड करना है। ये कह रहा है कि आप अपने पेमेंट ट्रांसफ़र करने के लिए आप अपनी बैंक डिटेल दीजिए। और एक चीज़ आपको बता दूं, ये जो बेनिफिशरी आईडी लिखा हुआ है इसकी जगह आपको अपना पैन कार्ड या आधार नंबर यहाँ पर फिलअप करना है बस। तो मैं भी ऐड करूँ। यहाँ आपको पहले बता दूँ कि यहाँ पे आपको अपना बैंक अकाउंट नेम लिखना हुआ है, bank on name of bank of account, मतलब आपका जिस नाम से आपका बैंक में अकाउंट है, जैसे आपका जो नाम है वो लिखना है यहाँ पर। फिर आपके बैंक का नाम यहाँ देना है, फिर आपके बैंक का I F S C code देना है यहाँ पे। अभी आता है स्विफ्ट बी आई सी कोड जो मांगा हुआ है। इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन के लिए आपको स्विफ्ट कोड की ज़रूरत पड़ती है, जिसके लिए अभी हम आप चर्चा कर रहे थे। और यहाँ पर अकाउंट नंबर देना पड़ेगा, और फिर यहाँ पर आपको दोबारा री एंटर अकाउंट देना पड़ेगा, अकाउंट नंबर। अब ये है इंटरमीडिएट इंटरमीडिएटरी बैंक का, इसका और उसके बाद बैंक, ये कोई ज़रूर अगर बैंक ने पूछा तो ये कोई ज़रूरी नहीं है, और ये भी कोई ज़रूरी नहीं है, एफ एफ सी कोड भी कोई ज़रूरी नहीं है। मेन हमारा जो है ये रहता है, तो हम इसको ऐड करते हैं। अब इसके लिए हम अब अपन जाएंगे कि स्विफ्ट कोड के लिए हम कैसे करें, स्विफ्ट कोड के लिए हमें कहाँ जाना पड़ेगा। तो ये मैं भी कई बैंकों में अपने ब्रांच में गया, ढूंढा, बहुत परेशान हुआ। बैंक के मैनेजर तक को ये नहीं पता था कि ये स्विफ्ट कोड है क्या। वो बोले जहाँ फिर उनको जब बताया इंटरनेशनल अमाउंट मतलब अदर डॉलर पेमेंट है, तो बोले अच्छा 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 इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन के लिए। तो उसके लिए उन्होंने फिर मेन ब्रांच से संपर्क करने के लिए कहा। फिर उनको ही मैंने ही बताया कि मेन अपने जबलपुर शहर में दो ब्रांच हैं, जो मेन ब्रांच है और कमर्शियल ब्रांच है, दोनों का स्विफ्ट आईडी कोड है। तो बोले ये आपको वहीं जाना पड़ेगा, वहीं संपर्क करिए उनसे, तो वही बता पाएंगे। तो आपकी ब्रांच भी आपको नहीं बता पाएगी तो आप परेशान हो जाएंगे भाई क्या चीज़ है। तो इसीलिए आपको सबसे बढ़िया कि आप अपने किसी भी अपने बैंक के किसी भी ब्रांच का कहीं पे भी स्टेट में, पूरे ऑल ओवर इंडिया में कहीं का भी हो, आपके वैसे हर स्टेट में एक एक बैंक को दिया रहता है उसका स्विफ्ट कोड। तो आप अपना स्विफ्ट कोड निकालने के लिए आपको वो भी हम बता देते हैं, और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी हम आपको बता दे दिए हैं कि स्विफ्ट कोड का जो है यू आर एल दे रखा हुआ है। आप वहाँ से जाके अपने बैंक का और अपने स्टेट में जाके अपना स्विफ्ट कोड निकाल सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि हम अपने बैंक का स्विफ्ट कोड कैसे पता करें। मेरा बैंक है State Bank of India, Madhya Pradesh, Jabalpur. तो उसके लिए देखिए ये है I F S C swift code dot com.
ये इसका एड्रेस दिया हुआ है जिसको हम डिस्क्रिप्शन में भी नीचे दे रखा हुआ। ये आपको ऐसा दिखेगा, इसका इंटरफेस ये है, यहाँ इंडिया लिखा हुआ रहेगा। फिर इसके बाद आपको यहाँ पर बैंक नेम सेलेक्ट करना होगा। आपको बैंक आना है किधर, State Bank of India S B I है ना, यहाँ आ गया। उसके बाद ये इसको लोड करेगा। फिर उसके बाद स्टेट नेम, आप किस स्टेट से हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के, तो फिर हम हमें अपना आना पड़ेगा स्टेट बैंक के ये मध्य प्रदेश में। फिर इसको रोल लोड करेगा। फिर अगला ड्रॉप डाउन है सिटी का, सिटी नेम का ड्रॉप डाउन में अपन जाते हैं। अभी किस सिटी में है, जबलपुर सिटी। अब देखिए मध्य प्रदेश में इसने छत्तीसगढ़ का भी ले लिया है, भिलाई। मध्य प्रदेश यानी छत्तीसगढ़, भोपाल, देवास, गुना, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर, खजुराहो, महाराजपुर, रीवा, सतना, मतलब इतनी जगह का मध्य प्रदेश में दिया हुआ है। तो हमें जाना है जबलपुर में। फिर जबलपुर में अब देखते हैं ब्रांच नेम में आते हैं। ब्रांच नेम में ये देखिए दोस्तों, जैसे हम बता रहे हैं जबलपुर में एस बी आई की सिर्फ दो ब्रांच है, एक कमर्शियल ब्रांच है और एक मेन ब्रांच है। तो हमें जाना है मेन ब्रांच में। आप किसी भी, ये मेरा ऑप्शनल है, ऐसा नहीं कि ये मेन कमर्शियल में क्यों नहीं गए तो मेन में क्यों जा रहे हैं, ये भी कैसा, किसी भी हम चाहे तो कमर्शियल का भी ले सकते हैं। तो दो में से कोई भी एक ऑप्शन का, का स्विफ्ट कोड जो है, उनको स्विफ्ट कोड की ज़रूरत रहती है, वो पैसा जो है वहाँ जाके ट्रांजेक्शन होके फिर यहाँ आ जाता है, ऐसा कोई वो नहीं है। तो हमें दो उसमें ब्रांचेस में दिया हुआ, तो हम यहाँ पे स्विफ्ट कोड ले ले रहे हैं मेन ब्रांच का। दिए देखिए यहाँ पे आ गया S B I I N I N B B two fifty. तो जैसा कि हम आप लोगों को बता दें ये स्विफ्ट कोड के बारे में कि ये जानकारी दे दें। ये आइए देखते हैं कि स्विफ्ट कोड एक्चुअली में जो दिया हुआ है कि पहले जो चार डिजिट हैं ये ए ए ए है ना, पहले जो चार डिजिट होते हैं ये क्या दिया रहता है, आपके बैंक का कोड रहता है। बैंक मतलब S B I, S B I फिर एन लिखा हुआ है। फिर उसके बाद का जो दूसरा कोड दिया था बी बी, मतलब दूसरे जो दूसरे दो दो कोड दिए रहते हैं वो है आपके कंट्री कोड I N. और फिर फिर ये जो दो कोड दिए हैं उसके बाद का जो है बी बी करके, ये है आपके लोकेशन कोड। और फिर ये है आपकी ब्रांच कोड। लास्ट के तीन डिजिट वो आपके ब्रांच कोड कहलाते हैं।
है ना। ये लोकेशन कोड हो गया सी सी, और डी डी हो गया आपके, ये एक एग्जांपल है A A B B C C, है ना, इसको आप मत बोलिए, एक एग्जांपल के तौर पर लास्ट के जो है ए ए ए चार बार जो कोड लिखा हुआ है वो आपका एस बी आई मतलब बैंक का कोड रहता है। फिर दूसरा जो है मतलब शुरू के चार कोड के बाद जो दो कोड दिए रहते हैं वो आपके कंट्री कोड रहते हैं। फिर उसके बाद का फिर जो दो कोड दिए रहते हैं वो आपका कंट्री कोड कहलाता है, सॉरी लोकेशन कोड कहलाता है, मतलब आपका सिटी वगैरह क्या रहता है वो कोड कहलाता है। और फिर उसके बाद लास्ट के तीन डिजिट जो दिए रहते हैं वो आपके ब्रांच का कोड कहलाता है। तो ये लास्ट का जो तीन टू फिफ्टी ये ब्रांच कोड है। तो ये हमारा स्विफ्ट कोड है। तो ये एक्चुअली के इसी स्विफ्ट कोड की हमें ज़रूरत पड़ेगी। इसको हमने कॉपी कर लिया। हम आते हैं अपने स्विफ्ट कोड में भर देंगे। तो दोस्तों ये हमारा फॉर्म पूरी तरह से फिलअप हो चुका है। फिर एक बार इसे और चेक कर लें। अब हम इसको सेव कर देते हैं।
यहाँ पर मैंने फॉर्म फिलअप करने का जो हिस्सा था उसको मैंने कट कर दिया है, डायरेक्ट आपके सामने आ गए हैं। आपको जैसा कि पहले बता ही चुके थे कि यहाँ फिलअप कैसे करना है।
देखिए ये मैसेज लिखा हुआ है, to receive pay out please choose a valid payment method. मतलब यदि कुछ गलतियां हो गई तो आप इसको अपडेट भी कर सकते हैं यहाँ से। तो ये हमारा फॉर्म इसी तरीके से दोस्तों पूरा फिलअप हो चुका है। और एक हम आपको और बता देते हैं कि एक स्विफ्ट कोड के लिए एक वेबसाइट और है, swift code dot info, swift codes dot info करके है। इसमें भी आप जा सकते हैं। इसमें एक्चुअली कि ए बी सी डी के हिसाब से इन्होंने दिया हुआ है, है ना। आपका जैसे जिस नाम से अपना सिटी हो उस हिसाब से आप यहाँ पर अल्फ़ाबेट पे आप क्लिक करके आप अपने पेज पे पहुँच सकते हैं।
यहाँ पर इन्होंने पेज नंबर भी दे रखा हुआ है। ये इस तरीके से इन्होंने सीरियल वाइज दिया हुआ है। Bank situation, city, branch and swift code, ये इस तरीके से इन्होंने लिखा हुआ है। इनका इंडेक्स किया हुआ है। जैसे हमारा जबलपुर का ये है three three seven one commercial branch S B I है, three three seven two commerce main branch S B I I N B B two fifty है ना। तो एक स्विफ्ट कोड करने का ये जानने का एक ये भी है, यहाँ पे आपको ये डिस्क्राइब भी करके दिया हुआ है कि स्विफ्ट कोड एक्चुअली में है क्या चीज़, पूरा इसके बारे में बताया भी है। आप इधर और भी जानकारी ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं। आइए हम अपना फिर से इसको चेक कर सकते हैं कि हमारा बैंक अपने एडसेंस अकाउंट से कनेक्ट हुआ है या नहीं। देखते हैं, यहाँ चूज़ Payment Method में जाते हैं। जी हाँ, ये देख सकते हैं आप, मेरा बैंक कनेक्ट हो चुका है। मेरे अकाउंट का लास्ट तीन डिजिट दिखा रहा है, यहाँ पर नाम दिखा रहा है। ये ऑप्शन दे रहा है कि ऐड Payment Method और मतलब इसके अलावा भी और भी कोई बैंक से आप उसको कनेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप जाके और भी कनेक्ट कर सकते हैं। और इस बैंक को यहाँ रिमूव करने का बटन दिया रहता है। तो इस तरीके से देख सकते हैं आप कि ये बैंक हमारा कनेक्ट हो चुका है वायर ट्रांसफ़र के लिए। तो अब देखते हैं कि पेमेंट कब रिलीज होती है और कैसे आती है, उसके बारे में हम आपको बताते हैं।